यो गाइज वाट्स अप वेलकम बाक तो माई चैनल दर लाइन स्कूम वेलकम बाक तो दे गेम प्ली आफ ड्रागन बाल जी के कर राट लास्ट एपिजोड में गोकु ने वेजीटा को डिफीट कर दिया वेजीटा अर्थ छोड़के जा चुका है अब सारे अर्थ वारियोस खुश हैं लेकिन मौरन भी कर रहे हैं बिकाज काफ़ सारे साथी उनके इस युद में शहीद हो गए हैं और वो अब किंग काई के साथ ट्रेनिंग ले रहे हैं और हम यहां पर हैं अर्थ पर एस गोहान हमानी मदर जो चीची है उसने हमको कहा है कि किसी कुक से हमको एक रेसिपी लानी है और एक फुल कोर्स मील बनाना है यह बन्दा जो है यह चीची का फादर है ऑक्स केंग जिसने अभी अभी हमें वाइट अट रिंक दी है लेकिन हमें इससे बात करनी पड़ी तो ऐसे बहुत सारे कैरक्टर्स हैं जिनसे हमको बात करनी पड़ी है और वो हमें बहुत अच्छी अच्छा इटम्स देंगे तो अब हम चलते हैं केलन विलेज की तरफ जहाँ पे हमको वो कुक को ढूना है यह रही वो कुक जिसे हमको रेसिपी लेनी है यह हमारे माम की फ्रेंड है ओके कुकी कुक है नाम इसका बहुत बारी चीची ने बचाया था कुकी को भीडियों से काईज चल देचे जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो को लाइक कर दीजे और पैल आइकन को दबाना मत भूलिए हमारी स्टोडी बहुत ही इंट्रस्टिंग होती जा रही है ड्रेगन बॉल जी एपिसोड की तो मेरे साथ जुड़े रही है और काईज कमें हमको बहुत सारे और अच्छे अच्छे आइटम्स भी दे दिये इस लेडी ने मजाक करती है यह लेडी बहुत ही जादा चलो अब हम निकलते हैं वापस चलते हैं चीची के पास राइट पहुच गए हम लोग यह बहुत स्टोरीज है यह स्टोरीज भी देखनी काफी जरूरी होती है इनसे भी हमको आइटम्स मिलते हैं रिवार्ड्स मिलते हैं चीची की स्टोरी बताई है चीची का हेलमेट मिल गया हमको राइट चलो अब बात करते हैं मेके डिश मेके फुल कोर्स मिल येस वो बहुत सारे एफेक्ट्स मिलते हैं फुल कोर्स मिल में लवली ओ लुक्स यम्मी फॉट अफट से खातम कर देते हैं सब कुछ चलो गोहान कैसे खा रहा है बाई ओ अकेली तरह सब कुछ खा गया ये ओ लवली काफी सारे एफेक्ट्स हमारे बढ़ जाते हैं ये सही है हमें फुल कोर्स मिल बना के रखना पड़ेगा काफी जादा इसारर में जनर्म मत जाते हैं एफ लड़ाई के बाद पड़ाई कहा होती है मॉर्म मास्टर रोशी के पास वापिस सब कुछ नॉर्मल होता जा रहा है धीरे-धीरे ट्रेनिंग ग्राउंड ओपन हो गए हैं अब हमारे लिए अब हम चाकर के कभी भी ट्रेनिंग कर सकते हैं ओके नई ट्रेनिंग आ गई हैं अब हमारे पास करने के लिए किंग काई का मेंसेज आ रहा है गोगन के पास काफ़ी सारी इवल एनरजी जा गई है अर्थ पे अब अब उन्हें हमें ही नपटाना पड़ेगा क्योंकि अब हमारे फादर गोकु तो रिकवर कर रहे हैं हमने चल्दे रिकवर कर लिया है तो अब हमें जाना पड़ेगा और उन इवल एनरजी को खतम करना पड़ेगा पहुँच गए हम लोग यहां पर इनका तो रेड औरा है रेड भी है क्रिमसन भी है ओके यह तो विलेनियस एनेमीज हैं जो कि काफी पावर्फुल होते हैं लेकिन इंसे काफी अच्छे रिवार्ट भी मिलते हैं चलो हमारी फाइट शुरू हो गई है लेवल एटीन काफी जादा लेवल है इनका और यह है वितीन तीन अरे भाई कहां जा रहा है तूं झालो बाई वन डाउन हो गया है जालो बाई वन डाउन हो गया है लवली अपिस अही ब्लॉक करके खेल रहे हैं हम इसमें टू डाउन अरे सब कतम हो गए यहां तो चालो सही एस रैंक मिल गया हमको काफी सारे ओम्स मिल रहे हैं लवली या लवली यास मज़ा ही आ गया अल्टिमेट और भी मिल गया हमको राइट अर्थ पे पूरे अर्थ पे बहुत सारी विलेनियस एनिमीज आ गये हैं बहुत सारी नेगिटिव एनियस आ गये हैं उन सब को खत्ब करना पड़ेगा सुपर विलेनियस एनिमीज हैं यह ओके राइट अब हमें जाना है कामे हाउस की तरफ मास्टर रोशी से मिल ले यह सब आइटम्स स्कैटर्ड रहते हैं डी मेडल बहुत ज़्याधा ज़रूरी क्योंकि आपको अपगरेड़् करने के लिए अपगरेड़् करने के लिए. डी मेडल ज़र्ब अब हम चलते हैं Wait Map की तरफ काफ़ी सारे एरियाज Intern अनलॉक हो गए हमारे हमरी सटोरि काफ़ी ज़ाद़ प्रोसीड हो गई है अब हम को जाना है कामे हाउस चलो तो चलते हैं कामे हाउस मास्टर रोशी के पास तो अभी हम अपने आपको प्रेपेर कर रहे हैं आगे आने वाली फायट के लि underway होने यहने वाली है नैमा ग्राह पर हम लोग प्रिपेरेशन करेंगे नेमग गया पे जाने के लिए लेकिन उस्ते पहले हम अपना थोड़ा लेवल बढ़ाएंगे मुझे तो काफ़ सारी चीज़ा नहीं पता है इस गेम के बारे में वो भी देखनी पढ़ेंगी कैसे होती है हमारा पावर लेवल कैसे बढ़ता है डिफेंस कैसे बढ़ता है ये सब चीज़े भी देखनी पढ़ेंगी हमें चलो हमने ये टर्टल स्कूल्स न्यू रिक्रूट एक और नई स्टोरी आ गई है हमारे पास ओके लाउंच ओके ओहो डूल परस्नालिटी की बात कर रहे हैं यहां पर चौलो मास्टर रोशी से बात करते हैं मास्टर रोशी क्या कह रहे हो बो मास्टर रोशी के बारे में बात कर रहे हैं मास्टर रोशी यहां पर क्रिलिन को भी बेजा था इन्होंने धूडने के लिए लेकिन वो धूडन नहीं पाया ओके कुल बॉडीट करली ब्लू है ओके बॉटा को ज़्यादा इमाजिनेशन कर रहा है अब काम और स्वीट परसन है ओके ठीक है चलो अब हम तूनते हैं लाँच को हैट तोर्ड वेस सिटी अन दा वर्ल्ड मैप ओके यह सब हमारी सब स्टोरीज हैं जो हमको करनी पढ़ेंगी स्टोरी को प्रोग्रेस करने के लिए और इनसे काफी ज़्यादा इफेक्ट्स मिलते हैं हमको आईटम्स मिलते हैं एक्स पे मिलते हैं और काफी इंटरस्टिंग होती है यह स्टोरीज बहुती मज़ा आता है नएने कैरक्टर्स से मिलने को मिलता है ड्रागन बॉल्जी के अब हम ढूनते हैं लाँच को यहाँ तो मुझे नहीं मिल रही यहाँ तो मुझे आउबस मिल रहे हैं लेकिन चलो एक और सबस्टोरी हमारा इंतवार कर रही है इस गुफा में ज़े बहुत ही सारे क्रिस्टल्स है इन को कलेक्ट कर लेते हैं आईरन ओर मिल गया हमको ऑके ओके औरे वाँ यह तो चमक रहा है भई ओह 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 ओआप जी ओबम्स है यहां पर डी मेडल भी मिल गया हमको एक ओर ओबज बचा है गुफाओं में बहुत पाल मसाला है यहां पर चालो सही हो गया हमारा काम यहां का अब हम बात करते हैं इनसे कौन है ये लोग देखते हैं अटाक हो रहे हैं तपिलाफ गैंक्स प्लान ओके वहाँ प्लान चलो! तो इनको बचाते हैं हम पिल गैंक को इन रबोटस से इन्होंने उनको चोरी किया लेकिन चोरी करते ही ये पागल होगए जैसे इन्होंने उनकी मोडीफिकेशन करी चलो हम इज की मोडीफिकेशन को खतम कर देते हैं और ये emphasizes कर देदा पूरी तरीकर से लेवल 16 है यह सिर्फ वन डाउं तूसरे की तरफ अबलब बढ़ गया रहे है वह इस दो पुछ की पक रहे हो भाई पहाड़ी उसे हो पुछ किविंग एनी थाइम हमें अपनी सुपर पावर भी यूज करने की जरूत नहीं बढ़ रही है बहुत ही स्ट्रांग हो गया हमारा कैरेक्टर लाप लेज तफर तफर येस एस रांट मिल गया हमको रेंबो और मिल गए है ओके हुरेए ग्रेट एंपरर पीलाफ है ये पीलाफ एंपर पीलाफ एंपर पीलाफ ओके इतना क्यूट सा बंदा जो है ये वर्ल डॉमिनेशन पर निकला है चलो हमारी स्टोरी कंप्लीट हो गई है काफी जादा चीज़े मिल गई है हमको यहाँ पर राइट ओके ओहो इनके सोल एंबलेम्स भी मिल गए हैं हमको चलो अब हम ढूंडते हैं लाउंच को वो रही सामने हमारा लाउंच वहीं पर मिलीगी हमको हमारा लेवल अब भी हो गया है यहाँ पर यहाँ तो लडाई चल रहे है भाई एक नीले कलर की बाल वाली लड़की है और एक पीले कलर की बाल वाली लड़की है वो रॉपोर्ट्स निकाल लिये इसने लाउंच तो नीले बाले वाली है मास्टर रोशी ने यही कहा था हमें बच्चाना पड़ेगा लाउंच को जालो पाटा पद्रेने कदम करते था और भाई लेवल एटीन है यार यह लेवल का पिछ जादा है इसका आखरी बंदर रह गया है यह आखरी रोबाउट रह गया है वारा कॉमबो लेवल देखो सब पर दस्ट काफी अच्छा मेंटेन कर रखा है हमने इस फाइट में आपको ओहो लबले यार चलो सही एस रैक मिल गया हमको काफी सारे रिन्बो आउब्स मिल गए और ब्ली आउब्स मिल गए हैं ओके चलो बात करते हैं अब इन से ओहो इन्होंने इसका मैप चुरा लिया था जो कि ये ढून रहे थे इससे ओके अरे बाई दे दो बाई मैप दे दो इसका ये है लाँच अरे यार मज़दा फटाफट से इसका मैप दे दो वरना ये दूसरे रोबोट बुला लेगी बाई पास्टरोशी नि जिसका था कि ये तो ब्लू हेर्ड है और काम है ये तो बहुत ही ज़ाद अग्रेसिव लड़की है भाई अगर कि अजए भी शीन्दा रहा है इसका अपना ही एजढ़ चल रहा है इसका चलो भाई मारा काम यहां ख़तम हो गया अब हम चलते हैं मस्टर रोशी के पास और उन्हें बताते हैं कि यहां यह सब क्या हुआ है ओके हैट तूवर्ट्स कामेहांस अन दे वोल्ड मैप चलो हम पहुँच गए हैं मास्टर रोशी के पास वाट लाँच तो आगई वापिस हैं ब्लू हेर्ड कैसे हो गई है अब वाट यह तो बिल्कुल ही बदल गई यार राइट परस्नालिटी चेंज होती है इसकी चींकने से यह ब्लॉड हेर में कनवर्ट हो जाती है और इसकी परस्नालिटी चेंज हो जाती है वाट सही ब्लॉड की चुच लएजिए भाई आग ब्लॉड के लगए आटेवेर। चलो भाई मेरे लिए कुछ अच्छा सा खाना ही बना दो हमें भुख भी बहुत लगी है इतना सब फाइट कर ली तुझे धोड़ने में चलो राइट थोड़ी एनरजी मिल जाएगी हमें थोड़ी की मिल जाएगी हमें एम्बलेम मिल गया है लॉंच का हमें अरे वाई कुकिंग में तो बहुत ज़्यादा जबरदस्त है ये अब हम अपनी पार्टी में आड़ कर सकते हैं क्रिलिन को मतलब हमारे साथ एक और प्लेयर रहेगा साथ में जिसको हम एड़ कर सकते हैं जो हमारे साथ चलेगा और जिसके साथ हम खेल सकते हैं खुब सारी फाइट कर सकते हैं ओके चलो फटाफट से एड़ कर लेते हैं हम यहाँ पे क्रिलिन को अलेड़ी आड़ेड है सपोर्ट ओनली ओके ठीक है लेवल टैन है और राइट चलो यह हमने एड़ कर लिया है ओ पार्टी बोनस भी मिल गया है हमको सही दूसरे बंदे को अब हम एड़ नहीं कर सकते हैं अभी एड़ नहीं कर सकते हैं हम ओके राइट अब हम चलते हैं चीची के पास फटाफट से चीची ने पोला था वापिसा के स्टडी करना है मास्टर रोशी से हम मिल लिये लॉंच को हमने ढूंड लिया अब हम चलते हैं वापस गोकु हाउस पहुंच गए हम लोग आक्स किंग अभी तक यहाँ पर है लेकिन घर के बाहर ही खड़ा है यह चलो हम चलते हैं घर के आंदर क्लिन भी बाहर ही खड़ा है हेलो मामी हम आ गए है चलो बताओ हमको क्या काम था बैको रेड़ी येस क्या पृचच अरा मारे करतापी है यहाँ आपक्याक्याट ट्रुमह का रेड़ाट बाहर है आर यह थर मों उनका वर्श तक्रुंट्स दाओ ऐ। हम हम क्याँ प्रोह ज चाहा हम का मलम लुत हम क्याँ बैक्याँ सग्या है ओके चलो हमारी स्टोरी कम्टिट हो गए हमारा लेवल अप भी हो गया है येस येस येज फिर्टी प्राइस येस डाइस राइड बहुत सारे हमारे जेड वारियर्स जो है वो अभी ट्रेनिंग कर रहे है केंग काई के साथ उन्हें हमको ड्राइगन बॉल्स से इखटा करके जिन्दा करना पड़ेगा हमें ओके गोहन और बहुत सारे ड्राइगन बॉल्स है जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग है ओके कामी की ओल्ड स्पेशिप बिल गई है और राइट यो अब हम जाएंगे Frieza the Evil Emperor ओुओुदूूूूूूूूूूूीूूूूूूूू०ू॥। लूवूूूूूूुूूूूू। चट वेत Hello? Oh! UHH Hi Bulma! Ha, ha! बुल्मा से बात कर रहा है बुल्मा कह रही है मुझे कैपसुल कॉर्प पे आके मिल वेस्ट सिटी में ओके चलो चलते है बुल्मा के पास प्लाइट चलो के का पास चल के भी पता चलेगा हमें बुल्दीट फर्यों से एस्टी भी येस्ट येस्ट बिलॉब immature और बश्री थालेट वर्ड्रिवनेश्ल कुछ ट्रेनिंग्स आ गई हैं हमारे पास लेवल 15 क्रशिंग स्ट्राइक सुपर मसैंको अब भी हम कंडिशन्स मीट नहीं कर पा रहे हैं अब हम चलते हैं सीधा करेक्टर में हमारा लेवल यह है हमारे सारे स्टैट्स यह हैं हम गए अपने सूपर अटैक पैलेट पे तीन अब हमारे पास और राइट इनको स्किल पैलेट को भी हमको अपग्रेड करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूर्ण अब हम इसी से हमारी नई पावर बढ़ती है ओके और राइट स्किल ट्री सूपर अटैक स्किल ट्री है ओके इसमें भी हमको जाना चाहिए हम अपने अपग्रेड कर सकते हैं अपने अटैक्स को ओके इसके लिए हमको कलेट करने पड़ेंगे जड अब्स का फिस सारे ओर राइट और इनको हम अपग्रेड कर सकते हैं येस लर्न मस्सेंक को लेवल टू ओर राइट येस अब हम जा सकते हैं ट्रेनिंग ग्राउंड में और ट्रेनिंग कर सकते हैं अपनी ओके तो कुछ स्किल्स हमको खरीदनी है अप्ग्रेड करनी है और कुछ स्किल्स जो है वो हमको ट्रेनिंग ग्राउंड में मिलेंगी बॉडी लेवल इंपैक टू मुझे तो ये पता ही नहीं था वरना नाप और वेजीटा को मैं पहले ही बड़े अराम से हरा देता हमने तो कुछ भी अप्ग्रेड नहीं किया था हम तो बेस लेवल पर ही उनसे लड़ रहे थे ओ शिएट चलो अब हम चलते हैं वोल्ड मैप पर और चलते हैं वेस्ट सिटी में ओके गोहन अन कमपनी सेट कोर्स पर प्लैने नमेक एगर तो रिवाइब दफ्रेंट्स इंटर प्लैनेट्री प्रैप्स येस नाव वे आर ये दर इस वन साइट स्टोरी और दर इस वन में स्टोरी सर पहले हम साइट स्टोरी पे चलेंगे देखते हैं ये उलॉंग क्या कह रहा है शेप शिफ्टिंग मिस्चीफ मेकर अच्छा ओके यामचा गोस्ट यामचा कहां से आ गया ओ यामचा इस वेरी पॉपुलर विद गर्ल्स काफिस सारे लड़कियों के साथ दिखाई दिया है यामचा येस यामचा इस यामचा इस चलो फाइंड आउट करते हैं यामचा अलाइव है या नहीं इस पिचारे उलॉंग की पॉपुलरिटी कम हो रही है काफिस ढूडने के बाद हमको यामचा मिल गया है ओके ये रहा यहां पर यामचा का पीछा करना पड़ेगा हमें देखते हैं वाट अभी तो एक से मिला था अब दूसरी से मिल रहा है ये ओके चालो यहां से भी निकल लिया यामचा अब टाउन से बाहर जा रहा है यामचा अब टाउन से बाहर जा रहा है यामचा ओ एकस बॉइफ्रेंड आ गया है इस लड़की का ओके यामचा तो इसे समाल लेगा ओ उसने रोबोट्च बुला दिये यामचा तो कह रहा है बाई मेरे से फाइट फाइट नहीं होती हमें ही जाना पड़ेगा यामचा को बचाने के लिए लेवल 17 है इनका लेकिन अब हमारा भी लेवल 16 है चल भाई वान डाउं तो और रोबोट्च बचे है चलो इसकी पावर के बहुत ही कम रह गई है खलास यह चिन्दू मिन्दू से बुला लिये है इसने पहले इन इसने पट लेते हैं आप जब दर्णे डस देडट अ श्राइक पवलेक् फट्वागई बाग जा यहां से अब हमें पात्य चलेगा यही है कौन पुआर यह भी शेफट शेफट कर सकता है यार या अमचा की रेप्यूटेशन के लिए यह सब कुछ कर रहा है ताकि लोग या अमचा को ना भूले करलेन भी ढूंड रहा है या अमचा को ओके वाइट यह सब चूंचा को अमचा को आईब यह का अमचा को आईब यह यामचा का ही प्लैन था ये कि मेरे जाने के बाद पुआर यामचाबर के जो उनके साथ भी मुझे डेट करनी है उनके साथ वो डेट करता रहेगा तो उन्हें पता नहीं चलेगा कि मैं गया हूँ ओके नाम भी बताए उसने उन लड़कियों के अरे भाई यामचा इस वेरी फानी ये छोड़ी छोड़ी स्टोरी काफी जादा फानी है बहुत जादा मज़ा आता है करने में चलो उलांग को बता देते हैं गाईस ये था मेरा आज का एपिसोड बहुत ही जादा मज़ा आया हमें ये सब स्टोरी करने में चलदी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो को लाइक कर दीजे और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए गाईस अभी हम अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं नेमग रह पे जाने के लिए नेक्स्ट एपिसोड में हम पहुंचेंगे नेमग रह पे तो गाईस मिलते हैं आपसे नेमग रह पे नालस कुम साइन आफ